World famous fast food chain McDonald's के द्वारा आज अपने गॉर्मे बर्गर का सिग्नेचर कलेक्शन लॉन्च किया जा रहा है। आपको बता दें कि ये बर्गर का एक हेल्दी कलेक्शन लॉन्च कर रहे हैं जिसको सिग्नेचर कलेक्शन नाम दिया गया है। इसमें कुछ एग्जॉटिक वेजीज वगैरह डाली जाएंगी और चीज़ की तो भरमार वैसे भी होगी। आइए आपको सीधे ले चलते हैं मैकडॉनल्ड्स में और दिखाते हैं कि मैकडॉनल्ड्स की गॉर्मे बर्गर के सिग्नेचर कलेक्शन में क्या खास होने वाला है। मैम, आज मैकडॉनल्ड्स ने अपने गॉर्मे बर्गर का सिग्नेचर कलेक्शन लॉन्च किया है, आपने उसको चेक करके देखा कैसा है?
जी, मैंने बिल्कुल ट्राई किया और सिग्नेचर कलेक्शन बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है और आप भी ज़रूर अपने फ्रेंड्स और फैमिली को लेके आए और यहाँ पे इंजॉय करें इनका new newly launch gourmet range of burgers। इसमें दो तरह के बर्गर्स हैं, वेज और नॉन वेज। तो आप जैसे आपको, अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप वेज ट्राई करें और नॉन वेजिटेरियन।
मैम, पहले के बर्गर्स जो थे नॉर्मल बर्गर्स थे, उससे ये गॉर्मे बर्गर का सिग्नेचर कलेक्शन किस तरह अलग है?
जी। See, gourmet burgers have a lot of new exotic things involved in this. Normal पहले के बर्गर्स में तो सिर्फ आपको आलू टिक्की, tomato and all that मिलता था। इसमें बहुत सारे uh, जो एग्जॉटिक वेजी वेजीज होते हैं जैसे गर्किन्स और ये सब वो सब अवेलेबल है इस बर्गर्स में।
Okay ma'am, thank you.
I am loving it, that's it.
जो पहले के बर्गर्स थे उससे ये सिग्नेचर कलेक्शन किस तरह से अलग है और कितना फेवरेट?
इसकी क्वालिटी बहुत प्रीमियम है, प्लस इसका टेस्ट तो आपको टेस्ट करने पे ही पता चलेगा। It's literally fast.
Uh, the first thing is the volcano of cheese. Like everybody love cheese, as everybody knows that. So जो cheese का वो flavor है, वो एक crunch है, that is the best part about this burger.
Exotic veggies इसमें डाली गई है, कैसे लगे?
Exactly, yeah. See, uh, अभी एक point क्या है कि इसमें थोड़ा healthy version भी है. So हम इस uh, इस burger को पूरा no, या फिर unhealthy नहीं कह सकते हैं. So it's a veg material, so it's very good actually.
Uh, मैंने यहाँ का Grand Cheese signature collection का ट्राई किया जो कि काफ़ी ज़्यादा चीज़ी था।
और उसका जो पैटी था बहुत ही ज़्यादा चीज़ी था एंड इसके फ्लेवर्स काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग है।
पहले से जो नॉर्मल बर्गर यहाँ थे उनसे ये किस तरह के अलग है?
पहले से जो नॉर्मल बर्गर से वैसे मेरा तो फेवरेट मैकपफ है, बट फिर भी अगर बात की जाए इसकी सिग्नेचर कलेक्शन की तो काफ़ी ज़्यादा बेटर है ये।
वैसे अभी जो सिग्नेचर कलेक्शन है वो तो अभी मैंने ट्राई नहीं किया है, बट जो वहाँ का मैंने यहाँ की और भी पुरानी चीज़ें ट्राई कर रखी हैं जैसे कि मैकपफ, वो तो मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। एंड यहाँ की कोल्ड कॉफ़ी सबसे ज़्यादा टेस्टी है। मतलब अगर मैकडी आना होता है तो ऑब्वियसली कोल्ड कॉफ़ी तो पीनी है आके, और उसके साथ मैकपफ तो ट्राई करना ही है। तो अभी हम ये भी ट्राई करते हैं, उसके बाद आगे का बताते हैं। Thank you.
McDonald's ने आज अपने गॉर्मे बर्गर का सिग्नेचर कलेक्शन लॉन्च किया। आपको बता दें कि ये अलग तरह का बर्गर है जिसको हेल्दी बर्गर के नाम से इन्होंने लॉन्च किया है। इस गॉर्मे बर्गर की विशेष खासियत यह है कि इस सिग्नेचर कलेक्शन के तहत उन्होंने इसमें एग्जॉटिक वेजीज और ढेर सारा चीज़ इस्तेमाल किया है। चीज़ वैसे भी लोगों को बर्गर में काफ़ी पसंद आता है, लेकिन इस सिग्नेचर कलेक्शन में चीज़ की और भी मात्रा लोगों को मिलने वाली है। वैसे भी मैकडॉनल्ड्स के बर्गर लोगों के लिए बहुत ही खास होते हैं। मैकडॉनल्ड्स ने अपने सिग्नेचर कलेक्शन के द्वारा उन लोगों के लिए एक स्पेशल चीज की है जो कहते हैं कि बर्गर हेल्दी नहीं होता, लेकिन इसमें एग्जॉटिक वेजीज और हेल्दी चीज को डाल करके उन्होंने इसको हेल्दी बनाने का प्रयास किया है। और हमने जब यहाँ पर कुछ कस्टमर से बात की जिन्होंने इस सिग्नेचर कलेक्शन को ट्राई किया, तो सबका कहना है कि ये आम बर्गर से बिल्कुल अलग है। मैकडॉनल्ड्स के जो और बर्गर इस टाइम रनिंग में है उनसे ये बेहतर है और कहीं ना कहीं इसमें चीज़ की मात्रा और एग्जॉटिक वेजीज की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है, जो एक हेल्दी टच देती है। वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश सिंह के साथ Santosh Kumar, Bhoomi T V, Lucknow.
Karate association of U P के तत्वावधान में।